सुनने से मौक्ष की प्राप्ति होती है वाला वेहट के बड़े बाजार में पूर प्रधान के पिसिंग के यहां सभी तोमर परिवार के सहयोग से चल रही श्रीमत भागवद महापुरान की खता का पूर आहुती के साथ समापन हुआ कथा व्यास पंडिश्री कांथ नायक ने बताया कि श्राद पक्ष में भागवद महापुरान की कथा पित्रों को सुनाने से उन्हें सुक एवं शान्ति की प्राप्ति होती है और सभी प्रित अपनी योनी से निकल कर देव योनी में प्रवेश कर जाते हैं इसलिए श्राद पक्ष में भागवद कथा राजा परिक्षित को सुक देव जी ने गंगा घाट पर साथ दिन की कथा सुनाई जिससे उनका मोक्ष हो सके तब साथ दिन राजा परिक्षित ने सुक देव जी के मुक से भागवद कथा श्रवन की और अपना उध्धार किया आज पूर्ण आहुती के साथ कथा सवापन पर अनेक लोगों ने आरती उतारी कथा में गाओं के अलावा आसपास के छेतर के सभी लोग पहुँचकर पुर्हेला अरजित किया समधाता महेश नगाइच की रिपोर्ट ललितपुर पूर्ण जयकैतर, आजकर के दियाँ माज़ा के ओजा है नही आएँ सेवी के साथ को पागवेश साथ कोर्ट लुत आईएँ प्रफ्राइब और वर्वान चले हैं रखक्रूदी आये हैं समझाया रात वर्थे हैं रत्वर्थे आगे बड़े हैं दोबी के आठ परपाजे दोबी कुछ शांतना दी आगे बड़े हैं आगे बड़े हैं उच्छा के गर बोजन किया है उनको शांतना दी उसको अंदर प्रतु संदर आगे चले उबलिया भी नाम प्रहाती को ध्रासाई कर दिया रवान को इंचा करते जो शांतना दी नाम प्रतु संदर आगे बड़े हैं बड़े हैं इंचा कि गर दिया रवुकर नाम प्रिजन करते